आप सबको मेरा नमस्कार। हम फैक्टोरियल्स के बारे में तो बात कर चुके हैं, तो आज हम बात करेंगे कि फैक्टोरियल्स की यूटिलिटी क्या है। तो गाइस, फैक्टोरियल की सबसे बड़ी यूटिलिटी जो है वो है to find the power of a prime number in a factorial. देखिए, ये एक बहुत बड़ा नंबर है, हंड्रेड फैक्टोरियल, आपको भी पता है it's a huge number. Hundred factorial would be written as hundred into ninety nine into ninety eight into ninety seven into ninety six into ninety five into ninety four into ninety three. अब मैं लिखता जाऊंगा तो three into two into one, right, इतना बड़ा नंबर है। अब इसको अपन कभी भी मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं, हम इसकी वैल्यू नहीं फाइंड कर सकते हैं, बट हंड्रेड फैक्टोरियल एक रिप्रेजेंटेशन दिया हुआ है। It is to की पावर ए इंटू थ्री की पावर बी इंटू फाइव की पावर सी इंटू सेवन की पावर डी, because हर नंबर को प्राइम नंबर की फॉर्म में लिखा जा सकता है, तो डेफिनेटली हंड्रेड फैक्टोरियल को भी प्राइम नंबर की फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो क्या मैं कह सकता हूँ, इंटू लास्ट में होगा नाइन्टी सेवन की पावर वन, ये तो आपको मानना ही पड़ेगा, है ना, नाइन्टी सेवन की पावर वन, एग्रीड। तो अब हमारा पर्पस क्या है, इस वीडियो का पर्पस है कि हमें ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू, डी की वैल्यू फाइंड करनी है। So we call it power of an exponent, right. So power of an exponent. So a की वैल्यू क्या होगी हंड्रेड फैक्टोरियल में, अगर हंड्रेड फैक्टोरियल को हम फैक्टराइज करें, सो टू की पावर ए है तो ए की वैल्यू क्या होगी, तो देखिए a is equal to hundred factorial में से हंड्रेड उठा लीजिए, अपॉन टू कर दीजिए विच इज़ फिफ्टी, फिर फिफ्टी बाई टू कर दीजिए twenty five, twenty five by two कर दीजिए twelve point five, twelve by two कर दीजिए सिक्स, सिक्स बाई टू कर दीजिए थ्री। अब आप बोलोगे कि सर ये ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव बाई टू को ट्वेल्व पॉइंट फाइव क्यों नहीं लिखा? हमेशा इंटीग्रल पार्ट को रिटेन कीजिए और फ्रैक्शनल पार्ट को इग्नोर कर दीजिए। Similarly six by two is three, three by two is one point five, तो सिर्फ वन लिखेंगे, राइट। अभी अगर मैं बोलूँ one by two, one by two is point zero five, तो वो तो इग्नोर ही हो जाएगा। सो, इसको ऐड करेंगे, पचास जमा पच्चीस पचहत्तर, पचहत्तर जमा दस पचासी, जमा दो सतासी, सतासी जमा दस नाइन्टी सेवन। तो ए की वैल्यू क्या है, नाइन्टी सेवन। तो this is a very beautiful shortcut method. Similarly अगर आप बोलते हो सर पावर ऑफ थ्री क्या होगी, which is B की वैल्यू क्या होगी, hundred by three, thirty three point three, so point three को हम इग्नोर करेंगे, thirty three by three is eleven and eleven by three is three point something which is three, and three by three is one, right. So comes out to be forty eight. So B की वैल्यू क्या होगी, फोर्टी एट।
सिमिलरली सर 5 की पावर सी, सी की वैल्यू क्या होगी? सो सी की वैल्यू होगी 100 by 5 is 20 and 20 by 5 is 4 which is 24. So C की वैल्यू इज 24. इस तरह से आप वैल्यूज फाइंड करते रहेंगे एंड आपको, चलिए देखते हैं d which is 7 की power, so 100 by 7, right? 100 by 7 is 14 point something, so 14, and 14 by 7 is 2, 14 plus 2 is 16, तो ये हो जाएगा 16। तो इस तरह से आप किसी भी फैक्टोरियल में प्राइम नंबर की power, see remember this, prime number की पावर इस मेथड से निकाल सकते हो, right. This is one of the best methods to find power of a prime number in a factorial. Sir एक और चेक करके देख सकते हैं। अब नंबर ऑफ ज़ीरोज़ की बात आती है। सो, अगर हम नंबर ऑफ ज़ीरोज़ की बात करें, इससे पहले मैं फिर से यहाँ पे जाऊँगा और बोलूँगा कि 100 फैक्टोरियल में 6 की कितनी पावर होगी। तो देखिए 6 जो है, 6 जो है, 6 is not a prime number, not prime, non prime है, 6 कॉम्पोजिट है, सो हम नहीं बोल सकते 100 अपॉन 6 करेंगे। तो उस केस में 6 बनता है 2 से और 3 से कंबाइन होके, और 2 की पावर अभी हमने देखी थी 97 है और 3 की पावर हमने देखी थी 48 है, राइट। सो दोनों प्राइम नंबर्स के कॉम्बिनेशन की पावर लिख लीजिए, 2 की पावर 97 और 3 की पावर 48। सो 3 की पावर 48 2 की पावर 48 के साथ कंबाइन होगी और बन जाएगा 6 की पावर 48। या आप इतना ही देख लीजिए कि जब भी कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइम नंबर्स आता है तो जिस प्राइम नंबर की पावर छोटी है वही आंसर होगा। सो देखिए 2 की पावर 97 है, 3 की पावर 48 है, तो 6 की पावर कितनी होगी, छोटा वाला 48, राइट। सिमिलरली अगर 100 फैक्टोरियल में मैं आपसे पूछूं 30 की मैक्सिमम पावर कितनी होगी, ना 30 बनता है 2 इंटू थ्री इंटू फाइव से, 2 की पावर है 97, 3 की पावर है 48 और 5 की पावर है 24। सो सबसे छोटा क्या है 24, सो 30 की मैक्सिमम पावर होगी 24। सो कभी भी कॉम्पोजिट नंबर आ जाए तो वो हम इस तरह से करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नंबर ऑफ जीरोस के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए मिलता हूँ दोबारा आपसे। जय हिंद।